तो चरिए अब अपनी हभी परसुती गी और शर्ती हैं एक बहुत चोटी सी बच्ची जिसका जिक्र में आप रोगों से कर चुकी हूँ साड़े चार साल की उम्र है और अभी जब इनकी गाई की आप सुनेंगे तो आपको लगीगा कि आशा जी अगर बच्पन में मूँ खोलती होंगी गाने के लिए तो ऐसे ही गाती होंगी चोटी सी बच्ची बहुत प्यारा साथ के इनकी फूप सौंग लेकर आई है पान खाय से यां अमाद अजिका सिरास्तर को आवाज दे रही हूँ इतनी चोटी है कि मंच बर्दूर से दिखाई भी नहीं देती हैं कई बाद बड़े-बड़े मंचों पर ये छोटी सी एकड़म ओट के मुँ में जीना जाजी दिखी ही अब इनको देख लेगे इनकी हिम्मत देख लेगे आज पूरी जिंदगी का इतना ये तीसरा मंच है इनों ने स्कूल जाना चुरू नहीं किया और संकीत दिखना पहले शुरू कर दिया ये सब चीजी मेरे लिए एक उग्रदी हैं क्योंकि सुल्टा अतन्दम परिवाल में अगर ऐसे बच्चे हैं अगर ऐसे बच्चे हमारे साथ हैं तो सच कहतियों कि सुल्टा अतनका में एक दिन साथ में आस्मान की उचाईयों को जरूर चूपाएगा इंदा ट्रेस लेगवाए अचाई कामेरी चुर किया उत लाल लाल है है बल्बल का तुर दान मनमल के तुर से पिच्ची है लाल लाल पान खाएगा आरो कामेरी चुर के सुल्टा आरो जर बेनानी ले आया जाले बना रसका जर्दा अपने ही गडिया में फोल रहे हैं अपने दिल लगे ना पूस ने दर्दा उचे बेदर्दा पानिखाए तया मारो होई होई ना बनी तो रदिया ओते लाले लाल नाए नाए मलमल का पुर्दा मलमल की पुर्दे जिल के लाले लाल पानिखाए तया मारो पानिखाए पुर्दद के अपने प्या प्याज़ उखिड्स के जिल रे दो को फिर इता है पानिखाए आपाए आपनिखाए पानिखाए लेक्ट्म बगिया कामारी बगिया कामारी बगिया कामारी जितना अच्छा गाती है यू उतना ही अच्छा सेंटसाइजर भी प्ले करती है आज समय नहीं था अगली बाल जब आओंगी तो आप लोग एया रैमान जी की तरह इनको कीबोर्ड बजा कर गाते हुए यहां जरूर सुलेगे जितना ही कि जरुदा जरूरू यहां जाल जाँ जाल्यू नहीं झालव अध्यू जो भादे गतार दुबंगी झाल झाल